अच्छा मुझे बताइए, आपको मैं देख रहा हूं बड़े प्रसन्न लग रहे हैं, बड़े खुश हैं यार आप लोग, मुझे बड़ा मजा आ रहा है आपको देख के यार। हाँ, आपके चेहरे पे कितनी स्माइल है, मुझे लग रहा है आपको कोई दुख तकलीफ ही नहीं है, कोई दुख तकलीफ आपको है ही नहीं, कितने खुश लग रहे हैं आप मुझे, वेरी गुड, प्रसन्न चित्त। क्या आप में से सब लोग खुश हैं या तकलीफ है? दुख तकलीफ कितने लोगों को है? ईमानदारी से हाथ खड़ा करने चलो। वाह वाह वाह। मेरे पास एक रास्ता है आपकी दुख तकलीफ दूर करने का, अगर बोलो तो मैं बता दूं। तो मेरा ड्राइवर जिस रास्ते से मुझे लेके आया, तो वहां पर रास्ते में मैंने एक जगह देखी जहां पर बहुत सारे लोग थे जिनको कोई दुख नहीं था, कोई तकलीफ नहीं थी, सब लेटे हुए थे और किसी को कोई दुख ही नहीं था, तकलीफ ही नहीं थी। वो एक्चुअली एक ईसाइयों का कब्रिस्तान था। They don't have any problems. और आप भी चाहते हैं कि आपकी दुख तकलीफ दूर हो जाए। अब कितने लोग चाहते हैं उनकी दुख तकलीफ दूर हो जाए? Problems are a sign of life my dear friends. जब तक हम जिंदा रहेंगे तब तक समस्या रहेगी। जिस दिन समस्या खत्म हो गई समझ लो जिंदगी खत्म हो गई। और जब आपकी जिंदगी में कोई समस्या ना हो ना, तो घुटनों के बल बैठ जाना और ऊपर देख के बोलना, भरोसा खत्म हो गया क्या? अगर नहीं तो समस्या भेज, निपट लूंगा, चिंता मत कर। तकलीफ हो गई उसी को जिसकी जिंदगी में कुछ ना कुछ चल रहा है। और सीखना जरूरी है क्योंकि बाहर बहुत सारे सवाल होंगे आपसे, जब तक आपको पता नहीं होगा जवाब क्या देना है, आपको बहुत तकलीफ आएगी। वो एक बहुत पुरानी सी कहानी है कि एक आदमी ना आंख चेक कराने चला गया, तो वेटिंग थी, तो सोफे पे बैठ गया। जो ऑप्टोमेट्रिस्ट था वो किसी आदमी की आंख चेक कर रहा था, तो उनके पास एक चश्मा सा रहता है जो खाली रहता है अंदर। तो उसने उस आदमी को चश्मा लगाया और उसमें एक शीशा डाला, अब दिख रहा है तुझे? तो बोला ना। तो उसने बोला शीशा निकाल के दूसरा डाला, बोला अब तुझको दिखता है? तो बोला नहीं, थोड़ा थोड़ा। अब ये बाहर बैठ के ऑब्जर्व कर रहा है उसको। फिर उसने तीसरा डाला, बोला अब, कह रहा अब थोड़ा सा साफ हुआ है। फिर उसने चौथा शीशा डाला, बोला हाँ अब अब मुझे बिल्कुल दिखाई दे। तो उसने पर्ची बनाई कि बाहर चश्मा बना लो। अब ये गया, अब इसका नंबर था, ये तो देख रहा था बहुत देर से। अब उसको भी वो चश्मा लगाया जिसमें दो छेद थे। पहला शीशा डाला, बोले तुझे दिख रहा है? बोले नहीं। तो उसने वो वाला निकाल के दूसरा डाल दिया, बोला अब दिख रहा है? बोला अभी भी नहीं। उसने फिर तीसरा डाला, बोला अब? बोला अभी भी नहीं। चौथा नहीं, पांचवा नहीं, छठा नहीं, सातवां नहीं, आठवां, जितनी ट्रे थी सारे डाल डाली। अब कह रहे नहीं। तो जो चेक कर रहा था उसने बोला नहीं पढ़ा जा रहा? कह रहा नहीं। बोला पढ़े भी हो?
तो बोला नहीं, इसलिए तो पढ़ा नहीं जा रहा। तो बोला यहां क्या करने आए हो? तो बोला हमको लगा चश्मा लगाने से दिखता है। उसको बोला चश्मा लगाने से दिखेगा तभी जब पढ़ाई अंदर पहले से होगी, अंदर से होगी तभी दिखाई देगा, अंदर से होगी ही नहीं तो दिखाई। मैं चाइनीज लैंग्वेज लिख दूं यहां, चाइनीज कुछ चाइनीज, तो तुम पढ़ पाओगे क्या? जबकि तुमको दिखता भी है, परफेक्ट नजर आता है। चाइनीज लैंग्वेज पढ़ पाएंगे? अरबी लैंग्वेज, यानी पढ़ भी वही पाएंगे जो ज्ञान पहले अंदर होगा ना। जो होगा ही नहीं उसको भी नहीं पढ़ा जा सकता।